आई पेल के तेरवे एडिशन की शुरुआत से पहले चेनई सूपर किंग्स की टीम को मुश्किलों का सामना करना पड़ा यूएई पहुंचने के बाद टीम के दो किलाडी समयत कुल 13 सदे से कोविड पॉजिटिफ पाये गए इसमें टीम के चैंपियन तेज गेंदबाज दीपक चाहर का नाम भी शामिल था अब उन्होंने कोरोना को माद्दे का टीम में वापसी कर ली है बुद्वार को उनका दूसरा कोरोना टेस्ट भी नेगेटिफ पाया गया जिसके बाद उनके मुंबई के खिलाब पहले मुकाबले में खेलना तै हो गया इस बार IPL का आयोजन भारत की तरह UAE में कराया जा रहा है BCCI की तरफ से UAE पहुंचने के बाद कुल 1988 लोगों का कोविड टेस्ट कराया गया इसमें टीम से जुड़े खिलाडी, सपोर्ट स्टाफ और टॉर्नमेंट के मैनेजमेंट के लोग भी शामिल थे चेनही की टीम के कुल 13 सदिस का टेस्ट पॉजिटिव आया जिसमें टीम के तेज गेंदबाज दीपक चाहर और बल्लेबाज रितुराज का एकवाड का नाम शामिल था PTI से बात करते हुए CSK के कारेकारी अधिकारी केस विशुनातर ने दीपक के टेस्ट निगेटिव होनी की जानकारी दी उन्हें बताया कि दीपक चाहर के दो COVID-19 के टेस्ट निगेटिव आये हैं वो अब दोबारा से टीम बबल में वापस लौट चुके हैं आगे उन्हें ने दीपक के नाम के साथ जुड़ने को लेकर जानकारी देते हुए बताया या BCCI के प्रोटोकॉल के मताबिक उनकी भी कार्डियो वास्कुलर टेस्ट से होकर गुजरना हो पड़ेगा जिससे उनकी रिकवरी कितनी हुई है इस बात का साफ पता चल पाएगा इसके बाद हम उनका एक और कोविट टेस्ट कराएंगे और इसमें भी उनका नतीजा नेगेटिव पाया जाता है तो वो ट्रेनिंग शुरू कर पाएगे दीपक की वापसी के बारे में उनकी रेकवरी पर निर्भर करता है मैं एक वक्त पर निर्धारित कर सकता हूँ लेकिन कम से कम अगले चार दिन ये पक्का नहीं कह सकता लेकिन एक बात तो थोता है कि मुंबई को ख़देड़ने के लिए पहले मैच में चिर्णाई की टीम पूरे तरीके से तयार है ANP Newsroom की रेपोर्ट